डाउनलोड करें आमारुजालाय और पाएं खबरें लगातार आस्ट्रेलिया की शहर मार्करेट रिवर में रहने वाले टूर गाइड सीज ब्लॉक सीज ने एक ऐसे जीव को धून निकाला जो जानवरों का खून पीता है इस रहसे में जीव का नाम लैम्प्रे है जिसको लेकर कहते हैं कि ये जीव लाखो साल पहले से ही धर्ती पर मौझूद है और जानवरों को अपना शिकार बनाने के बाद उनका खून पी जाता है सीज ये कहते हैं कि वो पिछले 20 साल से इस जीव को खोज रहे थे कई कहानिया इसके बारे में उन्होंने इससे पहले सुनी साने लोगों से इस जीव के बारे में काफी जानकारी हासल की जिनके मताबक ये जीव जानवरों के लिए तो काफी खतरनाक है कुछ लोग इसे वेंपायर फिश के नाम से भी पुकारते हैं सीन ब्लॉक्सीज ने बताया कि उन्होंने एक साथ छे लेंपरे को देखा तो उनके लिए वो पल बेहत उतसाहित कर देने वाला था इस अनुखे जीव के बारे में जानकारी मिलने पर उस्ट्रेलिया की एक यूनिवर्सिटी में सीनियर रिसर्च फैलो स्टीफिन बिटी ने कहा कि उस्ट्रेलिया की नदी में इस जीव का पाये जाना काफी उतसाहित कर देने वाला है साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि हम पेरेंस, बच्चों और दूसरे लोगों को इस बात के लिए प्रेरित करना चाहते हैं कि बारिश के मौसम में तो इस जीव को देखने जरूर जाएं ये माना जाता है कि लैंप्रे अपना शुरुवाती समय ताजा पानी में ही वेतीत करते हैं फिर समंदर की तरफ रुख करने के कुछ समय बाद ही वो वापस नदी की तरफ आते हैं और फिर मर जाते हैं वहीं इस पर शोध करने वाले ये मानते हैं कि फिलहाल तो इनसानों के लिए लैंप्रे को खतरनाक नहीं समझा जा रहा क्योंकि अभी तक ऐसा कोई मामला सामने नहीं आया है जिसमें उसने इनसानों को अपना कुछ इस तरीके से ही शिकार बनाया हो